हमारी बयालीस हज़ार तीन सौ की रेड लाइन से रिजेक्ट होने के बाद बिटकॉइन का प्राइस जो है, बिटकॉइन के जो बुल जो है दोबारा प्रयास कर रहे हैं एक बार फिर से इस लक्ष्मण रेखा को भेदने के लिए और पैंतालीस हज़ार डॉलर के लेवल तक जाने के लिए। मेरा मानना है जो लोग इस छोटे से रिवर्सल से घबरा गए हैं वो पछताएंगे, क्योंकि ये बियर ट्रैप है, यानी कि प्राइस वापस चैलेंज करेगा। और एक अच्छा D Y D X chart भी मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ। छः सात मिनट की वीडियो है, एंड तक देखिएगा। जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, आपके पूरे दिन का जो सारांश है, अगले चौबीस से अड़तालीस घंटे की जो गतिविधि है, उसका आंकलन इस छः सात मिनट में होता है, तो एंड तक देखिएगा। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले इस रेड लाइन पे, जिस पे अभी बिटकॉइन का प्राइस जो है वो दरवाज़ा खटखटा रहा है, बोल रहा है कि मुझे तोड़ने दो क्योंकि मुझे बुल मार्केट में जाना है, इस बियर मार्केट से निकल के। देखना होगा कि जो ये फॉर्मेशन बन रहा है, कंटिन्यूशन पैटर्न जिसको मैं बोलता हूँ, क्या वो सक्सेस होगा और क्या हम एक दोबारा प्रयास के दौरान बयालीस हज़ार दो सौ का आंकड़ा तोड़ पाएंगे और बिटकॉइन जो है वो फिर से बड़ी रैली की तरफ अग्रसर होगा। मेरा वोट एज ऑलवेज, क्योंकि मैं इस एसेट में बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ और मेरा मानना है कि एक लाख डॉलर का बिटकॉइन का प्राइस इस साल हमें देखने को ज़रूर मिलेगा। मेरा मानना है कि हम इस आंकड़े को तोड़ेंगे और अप्रैल वैसे भी हर साल एवरेज देखें तो बहुत पॉजिटिव मंथ होता है, अभी तक नेगेटिव रिटर्न दे रहा है, पर अप्रैल के अंत तक, और खासकर जब मैंने फ्यूचर्स मार्केट में देखा है, यहाँ पर by the way higher high बन रहे हैं, हायर लोज भी बन रहे हैं, अच्छी बात है, पर जहाँ तक मैंने फ्यूचर्स मार्केट में देखा है कि पचास हज़ार डॉलर पे बहुत सारा पैसा लगा हुआ है। पचास हज़ार डॉलर के लिए बुल्स कह रहे हैं, तो देखते हैं तीस अप्रैल क्या हम पचास हज़ार डॉलर पे होंगे, देखने वाली बात है। यहाँ पर रिजेक्शन मिली है, दोबारा प्रयास होगा बयालीस हज़ार दो सौ को तोड़ने का, और मेरा मानना है कि इस बार हम कन्विंसिंगली तोड़ेंगे। मार्केट में बहुत सारी हरियाली है, पॉजिटिविटी है, अच्छी खबरें हैं, कुछ नेगेटिविटी नहीं है। जो स्टॉक मार्केट और जो रेट हाइक की जो डर है वो मार्केट ने हल्का सा अब्जॉर्ब कर लिया है। अब बीएसई स्टॉक एक्सचेंज को देखिए, आज भयंकर रैली चल रही है। तो फोर आवरली टाइम फ्रेम पर मेरा मानना है कि हमको बयालीस हज़ार तीन सौ तोड़ना चाहिए, और जैसे मैंने कहा, अगर हम दोबारा यहाँ से सपोर्ट टेस्ट करेंगे आके, तो उस समय हम अपना एक लॉन्ग लेंगे <coughs> और आपसे शेयर करेंगे। उसको समय पर प्राप्त करने के लिए उस खबर को आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और ये तो रहा सूरत हाल फोर आवरली का। Things are looking good, things are looking positive. We don't want, हम कभी भी नहीं चाहते कि प्राइस लगातार ऊपर जाए, प्राइस नीचे आके अपनी सपोर्ट और रेजिस्टेंस को दो तीन बार टेस्ट करे तो मार्केट में गुणवत्ता दिखाई देती है, <coughs> अदरवाइज फेकनेस होती है और लोग उल्टा समझ लेते हैं। अक्सर लोग क्या समझते हैं कि वो प्राइस तो बयालीस हज़ार तीन सौ से रिजेक्ट होकर आ गया, अब हम नीचे जाएंगे। नो, मेरा मानना है कि इस बार हमें इसको भेजने के चांस उतने ही बढ़ जाते हैं जितना हम यहाँ पर समय नीचे बिता रहे हैं। मेरे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चार्ट आज की डेट में ये है, क्योंकि आज हम थर्सडे पर बैठे हैं और वीकली टाइम फ्रेम पर <clears throat> हम इस रेड लाइन के हल्का सा ऊपर हैं। बस हफ्ता खत्म होने तक यहीं पर रुक जाइएगा भ्राता श्री बिटकॉइन, तो अच्छा रहेगा। डेली टाइम फ्रेम में भी चीज़ें जो है अपने सपोर्ट लेवल से बाउंस होती हुई दिखाई दे रही हैं। अब आप देखिए, डेली टाइम फ्रेम और लॉन्ग टाइम फ्रेम दोनों ये चीज़ दिखाई दे रही है कि जो सपोर्ट है ना दोस्तों, वहाँ से अच्छा बाउंस मिलता है और रेजिस्टेंस से आपको हमेशा रिजेक्शन मिलती है। अभी हम इस चैनल में अगर चल रहे हैं तो मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि इस चैनल में रहकर ही बिटकॉइन एक लाख डॉलर तक पहुँच सकता है। फॉरगेट अबाउट अगर हम इस चैनल से बाहर निकलते हैं और ऑरेंज लाइन के ऊपर जाते हैं तब तो बम धमाके होंगे, पॉजिटिव खबरें होंगी, ढोल नगाड़े बजेंगे। बट इस चैनल के अंदर भी हम बहुत खुश हैं, क्योंकि इस चैनल के अंदर भी हम एक दो महीने में एक लाख डॉलर तक पहुंच जाएंगे, मैक्सिमम तीन, तीन महीने में। पर अगर इस चैनल से बाहर निकलते तो आपने देखा सैकड़ों परसेंट का गेन आता है। इस चैनल से हम हल्का सा भी बाहर निकलते, जैसे इस वाले इंसिडेंट में, इस, इस वाले अकरेंस में हमने देखा था मोटा मोटा 2019 में, तो हल्का सा बाहर निकल पे भी तीन सौ परसेंट, तीन सौ चालीस परसेंट रिटर्न मिला था। यहाँ से 340% का मतलब है दो लाख डॉलर का बिटकॉइन। तो मेरा मानना है कि इस चैनल के अंदर अगर हम रहते हैं या हम रेड लाइन की सपोर्ट को भी टेस्ट करते हैं तो वो मेगा बाइंग की अपॉर्चुनिटी है। इस चैनल के अंदर रहकर भी 3-4 महीने के पेशेंस के दौरान बिटकॉइन अच्छा खासा टू एक्स होने का ज़रूर ज़रूर चांस है। अगर बाहर निकलता है इस चैनल से तो, तो मैं बोल रहा हूँ जीवन परिवर्तन कर देने वाली पूंजी 2-3 साल में बन सकती है। पेशेंस बहुत ज़रूरी है। तो लॉन्ग टर्म और वीकली टाइम फ्रेम में मैं ज़्यादा चिंतित हूँ, ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ, ज़्यादा फॉलो करता हूँ, रादर देन हर 4 घंटे में प्राइस रिफ्रेश करके देखना कि अभी ऊपर गया अभी नीचे गया। अगर हम आज का वीकली टाइम फ्रेम, इस हफ्ते का वीकली टाइम फ्रेम ब्रेक कर लेते हैं और 42,000 से ऊपर रहते हैं हफ्ते के एंड तक, यानी कि संडे को रात को 5:30 बजे, मंडे की सुबह 5:30 बजे, तो एक ट्रेंड रिवर्सल की शुरुआत यहाँ पर देखने को मिल सकती है। हेटर्स, नेगेटिव लोग, बियर्स ज़रूर ये कमेंट करें कि ये सब बकवास है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, बिटकॉइन बीस हज़ार डॉलर पे जा रहा है। नहीं दोस्तों, बिटकॉइन का बॉटम जो है, मैं आपको बार बार बोल चुका हूँ कि टू नाइन की रेंज में नहीं आने वाला है। 30,000 की जो रेंज है वही बिटकॉइन का बॉटम है। आज आपको शायद ये लगे कि जब भी बिटकॉइन 38,000 पे जाता है पैनिक होते हैं, पर आप आज से एक साल बाद जब मुड़ के देखेंगे तो आप कहेंगे आज का जो समय है उनतालीस हज़ार अड़तीस हज़ार का जो रेंज है वो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी था लाइफ टाइम एसेट बनाने के लिए। हालांकि चालीस हज़ार इकतालीस हज़ार भी बुरा समय नहीं है, पर जब जब बिटकॉइन नीचे जाता है पैनिक होने के बजाय बटोरिए। बिटकॉइन सबसे ज़्यादा प्रिस्टीन एसेट है। <coughs> क्यों? यहाँ पे मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चार्ट दिखाता हूँ। ग्रीन लाइन जो है वो D Y D X index है, यानी कि डॉलर इंडेक्स, यानी कि डॉलर बाकी करेंसीज के मुकाबले कितना स्ट्रॉन्ग था। इतिहास बताता है पिछले 10 सालों में जब जब डॉलर सबसे स्ट्रांग हुआ है तब तब बिटकॉइन की रैली शुरू होती है। ऑरेंज लाइन बिटकॉइन है, green line D Y D X है। यहाँ पर देखिए जब बिटकॉइन, जब D Y D X peak हुआ था उसके बाद रैली शुरू हुई थी। जब जब बुल रैली शुरू होती है वो उस पड़ाव पर होती है जब डॉलर सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होता है। आप कहेंगे इसका क्या लॉजिक है? क्योंकि डॉलर का जो है, डॉलर की स्ट्रेंथ का भी रेजिस्टेंस है। जब डॉलर अपने पीक पर पहुंच जाता है स्ट्रेंथ के, रिलेटिव स्ट्रेंथ के, तो उसके बाद उसको करेक्ट होना जरूरी होता है ना। तो जब वो करेक्ट करता है तो वो पैसा बिटकॉइन में फ्लो करता है। बिटकॉइन डॉलर जो है डी वाई डी एक्स अपने ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई के आसपास है। ये जो और रेड कलर का बॉक्स ऊपर बन रखा है, ये बॉक्स ये दर्शाता है कि इस बॉक्स में घुस गए तो इसका मतलब इस बॉक्स में पिछले 10 साल में हम दो बार ही घुसे हैं। इस बॉक्स में घुस गए तो करेक्शन कभी भी शुरू हो सकती है, एक दिन में, 10 दिन में, एक महीने में, बट शुरू होगी। जब करेक्शन शुरू होगी डी वाई डी एक्स में, डॉलर इंडेक्स में, तो बिटकॉइन का प्राइस बहुत उछाल लेगा। और इसीलिए मेरा मानना है कि इस साल, क्योंकि ये टाइम पीरियड जो है ये 2021 से डी वाई डी एक्स ऊपर जा रहा है, यहाँ पर अगर आप देखिए, और जब सबसे नीचे था डी वाई डी एक्स तो बुल, बुल मार्केट था, बिटकॉइन का टॉप था। इस समय डी वाई डी एक्स अब सबसे ऊपर है, तो इस समय बेयर मार्केट का बॉटम है या बुल मार्केट की स्टार्ट होने का बिल्कुल बेस्ट टाइम है। आई होप आप समझ गए होंगे। मैं थोड़ी सी अपनी भाषा सरल इसलिए बनाता हूँ क्योंकि मेरे चैनल पे बहुत सारे लोग जो हैं बहुत सिंपल हैं। मैं अपने एनालिटिक्स देखता हूँ, लोग छोटे गाँव से भी देखते हैं, इसलिए मैं चीज़ों को बहुत सरल बनाने की कोशिश करता हूँ। अगर आप एडवांस्ड हैं, आप एक्सपर्ट्स हैं, तो आप चार्ट्स को देखिए, ये चार्ट्स काफ़ी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं, आपको साफ समझा देंगे कि बिटकॉइन जो है वो अपने बॉटम पर है। रैली शुरू होगी 2022 जो है बिटकॉइन का ऑल टाइम हाई देखेगा, सत्तर हज़ार डॉलर से एक लाख डॉलर हमने ज़रूर जाना है। आपको बस पेशेंस रखने की जरूरत है। बाकी अगर आप इम्पेशेंट हैं, ट्रेडिंग करना चाहते हैं, रिस्क लेना चाहते हैं, तो लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं जिनसे आपको बोनस और लीवरेज प्राप्त होता है, उनको भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो आशा करूंगा दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। मैं आशा करता हूँ अपने माता पिता का भी ख्याल रख रहे हो दोस्तों, क्योंकि वो उतना ही ज़रूरी जितना पैसा बनाना है। उनका प्लीज़ ख्याल रखिए। मेरी तरफ से एक्स्ट्रा धन्यवाद। जय हिंद।